Hello friends, welcome back to channel Balraj Trading Tech. So guys, आज की इस वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि आप लोगों का काफ़ी रिक्वेस्टेड वीडियो है कि एक entry exit setup के ऊपर हम लोगों को थोड़ा सा नॉलेज लेना है। सो आप हमें वो चीज़ें सिखाइए कि कैसे किस जगह पे एंट्री, एग्जैक्ट एक्यूरेट एंट्री किस जगह पे होती है, कहाँ पे एग्जिट होता है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इस वीडियो में कवर करने वाली हूँ। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो चीज़ें रहेंगी सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के हिसाब से मैं सारा चीज़ें आपको सिखाने वाली हूँ, ठीक है। entry exit का माने ये नहीं कि मैं आपको ये बोल रही हूँ कि आप ऑप्शंस में जाके इन सारी चीज़ों को अप्लाई कीजिए, बिल्कुल भी नहीं। मैं बस आपको एक चार्ट के ऊपर समझाना चाहती हूँ कि आप इसको किसी भी किसी भी दुनिया का चार्ट उठा लो, किसी भी इसमें अप्लाई करो, सेम चीज़ें अप्लाई होंगी। फिर चाहे आप stocks के ऊपर करो, फिर चाहे आपको कमोडिटी में करना है, जिसमें भी करना है उसमें आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सो बस एक चार्ट को कंसिडर करो, एक चार्ट है बस, इसको ध्यान में रखना है। ये किसका चार्ट है ये आपको भूल जाना है, सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि एक परफेक्ट सेटअप किस तरह से बनता है। और जो आप लोग गलतियाँ करते हो ना, आप लोग हमेशा गलती क्या करते हो, जब मार्केट कहीं नीचे आ जाता है, मान लो मार्केट का ट्रेंड बियरिश है, बियरिश बुलिश दोनों का देखेंगे, ठीक है। मान लो मार्केट का ट्रेंड है बियरिश, तो आप लोग यहाँ पे कब सोचते हो मत पता है, जब मार्केट ऊपर से नीचे आ जाता है, यहाँ पे मान लो सपोर्ट है 49,600 के पा-, पास मान लो सपोर्ट लेवल है, मार्केट जब इस लेवल के पास आ जाएगा ना तब आपको सोचेगा कि यहाँ पे डाउन साइड में चले जाए, तो फिर आप या वहाँ पे डाउन साइड में पुट के लिए सोचते हो कब, जब सपोर्ट के पास में मार्केट आ जाता है। जैसे forty nine thousand, forty nine thousand six hundred support level है, तो इसके पास जब मार्केट आ जाएगा ना तब यहाँ पे आपके दिमाग में बत्ती जलेगी कि चलो अभी यहाँ पे डाउन साइड में जाते हैं, भाई ये सपोर्ट आ गया है, यहाँ पे मार्केट रुकेगा ही, इसके नीचे अगला टारगेट भी होगा ना 49,500, तब भी मार्केट 600 के पास में कभी कभी रुकता ही है, वो मोस्ट ऑफ मतलब मोस्ट ऑफ टाइम रुकता ही है। कभी कभी ऐसा होता है कि मार्केट डायरेक्टली रनिंग में नीचे आ जाता है सेकंड टारगेट तक। रिस्क यहाँ पे नहीं बनता, रिस्क यहाँ पे ऊपर पे कहीं बनता है। सो यहाँ पे ऊपर पे कैसे आइडेंटिफाई करें, है ना, यहाँ पे ऊपर पे किस तरह से आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि यहाँ से मार्केट गिरेगा। अभी मैं आपको उसी चीज़ों के लिए समझाने वाली हूँ। हम बुलिश के लिए भी देखने वाले हैं, वहीं पे हम सेकंड बियरिश के लिए भी देखने वाले हैं, ठीक है। हम दोनों के लिए देखेंगे कि क्या सेटअप रहेगा, क्या कंडीशंस रहेगी। अभी मैं मल्टीपल टाइम आपको प्राइस एक्शन समझा चुकी हूँ, लेकिन अभी ऐसा मानो कि इस वीडियो में जिसने ध्यान दे दिया फिर उसको कभी मुझे पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि मैम प्राइस एक्शन कैसे वर्क करता है और प्राइस एक्शन क्या होता है, ठीक है। मैं आपको इतना सारा चीज़ें फ्री में आपको समझा रही हूँ, दे रही हूँ, तो आपको उसका वैल्यू समझना चाहिए। ऐसा आपको लगता है कि यूट्यूब पे कोई फ्री में इतना सारा चीज़ें नहीं देगा या, आ, फिर लोग ये चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं, तो ये कैसे दे सकती है इतना अच्छा फ्री में? भाई ये इतना अच्छा ही है जो मैं आपको दे रही हूँ, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, बाकी आपको समझ में आ जाएगा। फिर आपको एक लाख का दो लाख का courses लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पचास हज़ार का दस हज़ार का courses लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। सो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। मैं पहले स्टार्ट करना चाहती हूँ बियरिश से। देखो आजकल की जो मार्केट है, इलेक्शन के बाद के जो मार्केट है और ज़्यादा वर्स्ट हो गए। इलेक्शन के पहले तो थे ही वर्स्ट, लेकिन अभी और ज़्यादा वर्स्ट हो गए हैं, ठीक है। अभी इन मार्केट्स में जितना भी मैं चार्ट देखूँ, बुलिश सेटअप मुझे नज़र ही नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी नहीं। अभी एक चार्ट मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, इस चार्ट को अगर आप देखते हो तो मार्केट में यहाँ पे भी जब मार्केट गया, ठीक है, तो वो डायरेक्टली वन वे चला गया। बुलिश सेटअप नहीं था, बुलिश प्राइस नहीं क्रिएट किया गया था, तो फिर से रुक गया, ज़्यादा नहीं चल पाया। जिस दिन मार्केट बुलिश प्राइस क्रिएट करके चलेगा उस दिन मार्केट एक लंबा ट्रेंड दिखाएगा। अभी उसको भी मैं कैसे आइडेंटिफाई करती हूँ वो भी मैं समझाती हूँ। सेम इस दिन भी हुआ, इस दिन भी मार्केट डायरेक्टली वन वे ऊपर चला गया तो ज़्यादा नहीं चल पाया। क्यों? क्योंकि बुलिश price action नहीं बनाया था। price action नहीं बनेगा ना तो मार्केट ज़्यादा रन नहीं करेगा। यहाँ पे भी सपोर्ट से ऊपर गया लेकिन ज़्यादा नहीं चल पाया, ठीक है। यहाँ पे भी मार्केट गया, चलो ठीक है, यहाँ पे थोड़ा बुलिश प्राइस था इस वाली कैंडल के साथ में, तब भी मार्केट थोड़ा बहुत चला, ज़्यादा अच्छा चला नहीं है। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आजकल के मार्केट्स, ठीक है, इलेक्शन के बाद के जो मार्केट है ना वो और भी घटिया मार्केट हो गए हैं। यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा बुलिश प्राइस था इस वाली कैंडल के साथ में, तो इस दिन मार्केट थोड़ा सा अच्छा टर्न किया है, कंसोलिडेट किया, फिर से मार्केट ने ऊपर की साइड में मोमेंटम किया। बाकी अच्छे मार्केट अगर आते हैं ना तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। जब तक अच्छे मार्केट्स नहीं आते हम लोगों को ऐसे ही चलना पड़ेगा भाई, जैसे मार्केट चला रहा है, ठीक है। सो पहले स्टार्ट करते हैं हम बियरिश से। बियरिश के लिए मैं पीछे के चार्ट्स के ऊपर लेके जाऊंगी आपको कि जहाँ पे बहुत अच्छे मार्केट्स ने प्राइस क्रिएट किए हैं एंड ऐसी जगह पे आप कहाँ पे आपका एंट्री हो सकता है एग्जैक्टली और कहाँ पे आपका टारगेट हो सकता है, ठीक है। अभी ध्यान देना है गाइस, प्लीज़ ध्यान देना है। हाँ, उससे पहले सभी लोग अभी पहले इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लाइक कर दो, ठीक है, एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना अगर आपको अच्छा लगा तो, ठीक है, पहले लाइक कर दो। सो, ये दिन का मार्केट ओपन होता है यहाँ पे, ठीक है। ये दिन का अभी मैं आपको समझा रही हूँ बियरिश वाला। अभी बियरिश के लिए कुछ कंडीशंस रहेंगी, पहले वो याद रख लो। अगर बियरिश ट्रेंड रहता है तो उसमें क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहेगी। देखो मार्केट जो रहेगा ना, अगर ट्रेंड बियरिश है तो मार्केट में सपोर्ट्स ब्रेक होंगे। जो सपोर्ट लेवल रहती है ना, वो सपोर्ट लेवल हमेशा मार्केट क्या करता है, ब्रेक करता है। जो भी सपोर्ट लेवल रहेगा, चाहे उसके पास में टाइम लेगा या सपोर्ट लेवल से थोड़ा सा ऊपर की साइड में उछलेगा, लेकिन थोड़ा टाइम बाद मार्केट उस सपोर्ट लेवल को तोड़ता है। सबसे पहला स्ट्रिक्ट रूल है इसके लिए।
क्या मार्केट का ट्रेंड अगर बियरिश रहेगा तो मार्केट सपोर्ट लेवल को तोड़ेगा, वहां से या तो सपोर्ट लेवल के पास थोड़ा सा टाइम लेगा, साइडवाइज हो जाएगा एंड उसके बाद उस लेवल को तोड़ेगा, या फिर सपोर्ट से थोड़ा सा उछल के ऊपर जाएगा रेजिस्टेंस लेवल के पास में एंड then उसको तोड़ेगा। लेकिन सपोर्ट लेवल को मार्केट क्या करता है, तोड़ता ही तोड़ता है जब उसका ट्रेंड बियरिश रहता है। ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है, नहीं तो आप लोगों की गलतियां क्या होती है कि मार्केट का ट्रेंड बियरिश रहता है और एवरी सपोर्ट के पास बाइंग के लिए सोचते हो। सो उससे बेहतर बाइंग में दस पॉइंट बनाने से बेहतर है कि अगर मार्केट रेजिस्टेंस के पास जाकर चालीस पॉइंट देता है तो उसको देखना, ना कि सपोर्ट के पास से दस पॉइंट देखना। क्यों? क्योंकि ट्रेंड हमेशा आपका फ्रेंड होना चाहिए, ट्रेंड के साथ में चलो, ट्रेंड के अगेंस्ट जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये पहला एक नियम रहेगा जो आपको याद रखना है कि सपोर्ट लेवल को मार्केट रिस्पेक्ट नहीं करेगा, तोड़ेगा, रेजिस्टेंस लेवल को रिस्पेक्ट करेगा, ठीक है। ट्रेंड बियरिश भी ये कैसे आइडेंटिफाई करें, वन डे का छोड़िए, पाँच मिनट में आपको देखना है कि क्या ट्रेंड चल रहा है। देखो मार्केट गैप अप ओपन हो गया, ठीक है, गैप आपका प्रीवियस डे पे क्या था ना वो भी नहीं देखना है, आज का डे क्या है वो अभी अगर, अगर आप पाँच मिनट का टाइम फ्रेम फॉलो कर रहे हो तो आपके लिए ये चीज़ मैं बता रही हूँ, ठीक है। मार्केट गैप अप खुलता है, उसके बाद हमें यहाँ पे रेड कैंडल बनती है, फिर ग्रीन कैंडल बनती है, फिर मार्केट रेड कैंडल क्लोज करता है। एंड इस दिन मैंने रनिंग वाला बोला था, ये रनिंग वाला आपको छोड़ देना है, मैंने रनिंग में बोला था कि इसको सपोर्ट तक आना चाहिए, ये आपको मिस कर देना है, इसमें आपको इंटरेस्टेड नहीं रखना है क्योंकि आप अभी नए हो, आपको ज़्यादा चीज़ें पता नहीं है। सो ये गैप अप खुल गया। सो इसके बाद हमें मार्केट धीरे धीरे करके नीचे आया, एक सपोर्ट लेवल मार्केट लगाता है, ठीक है, एक सपोर्ट लेवल मार्केट ने लगाया। उसके बाद में यहाँ से मार्केट कल की क्लोजिंग के पास आसपास आएगा, कल का जो क्लोज रहेगा ना उसके आसपास, कल का क्लोज यहाँ पे है, लेकिन जो यहाँ पे वीक छोड़ी, देखो फिर से वीक छोड़ी, यहाँ से नीचे आया था तो, तो वो प्रीवियस सपोर्ट के आसपास आया। आपको प्रीवियस सपोर्ट भी नहीं फाइंड फाइंड आउट करना है, क्या करना है, मार्केट को नीचे आने दो, आने दो, आने दो, जहाँ पे रुक गया वहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लो, ठीक है। यहाँ पे आपने एक लाइन ड्रॉ कर ली, फिर आपको समझ में आया कहीं ना कहीं यहाँ पे सपोर्ट लेवल बन रहा है, ठीक है। सो फिर यहाँ से मार्केट ऊपर उछलेगा, ऊपर उछलने के बाद हमें मार्केट ने यहाँ पे क्या किया, आपको ये वाला दिन याद होगा, मैंने हैंगिंग मैन कैंडल पे अपना व्यू दिया था कि यहाँ से इसको नीचे आना चाहिए ऐसा करके, ठीक है। फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे हैंगिंग मैन कैंडल्स बना दी। देखो कैंडल्स कौन सी इंपॉर्टेंट रहती है, मुझे सबसे ज़्यादा बियरिश इसमें पसंद आने वाली कैंडल है हैंगिंग मैन कैंडल। ये कैंडल बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे जब बियरिश ट्रेंड रहता है, क्योंकि उसमें दम थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, वो लेके आता है, थोड़ा स्ट्रॉन्ग कैंडल है ये hanging man candle rather than ऐसी कैंडल से। ये भी कैंडल अच्छा रहता है, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा कैंडल है हैंगिंग मैन, उसके बाद का ये वाला सेकंड कैंडल और थर्ड वाला ये जो कैंडल है ना, ये ज़्यादा बिग कैंडल है। ज़्यादा बिग कैंडल नहीं चाहिए, इतना छोटा कैंडल रहेगा चलेगा, ठीक है।
Nifty बैंक की बात करें तो 40-50 पॉइंट का चालीस पचास पॉइंट का कैंडल चलेगा, 50-60 पॉइंट का कैंडल चलेगा, लेकिन ऐसा 70-80 पॉइंट का 90 पॉइंट का कैंडल नहीं चलेगा, ठीक है। ज़्यादा बड़ा कैंडल हो जाता है वो, 90 पॉइंट वगैरह ज़्यादा बड़ा हो जाता है, 40-50 पॉइंट ठीक है, ठीक है, इतना ठीक है। एंड हैंगिंग मैन ऐसी कैंडल अगर बने तो वो काफ़ी बेस्ट रहती है। इसमें ना ये काफ़ी छोटा बैठता है, एसएल काफ़ी छोटा बैठता है, इसलिए वो कैंडल ज़्यादा अच्छी लगती है। सो मार्केट ऊपर गया, लेकिन इसने क्या किया, फिर से यहाँ पे क्या किया, हैंगिंग मैन कैंडल फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया। हैंगिंग मैन कैंडल फॉर्म करना स्टार्ट कर दिया तो यहाँ पे क्या सोचना पड़ेगा कि भाई ये ऊपर में गया, लेकिन ये तो अपना प्रीवियस जो हाई है उस प्राइस को निकालने में फेल हो गया, इसकी गड्डी तो यहीं पे रुक गई, तो फिर यहाँ पे एक रिस्क बनता है, ठीक है। जब यह हैंगिंग मैन कैंडल क्लोज करती है ना, उसकी क्लोजिंग पे आपका एंट्री बनता है, ना कि यहाँ आ जाने के बाद, ना कि यहाँ आ जाने के बाद में। आपका बियरिश में जो एंट्री बनता है ना, वो हैंगिंग मैन क्लोज करने के बाद यहाँ पे उसकी क्लोजिंग पे एंट्री बनेगा। देखो आप लोग ना डरते हो, सेटअप जहाँ बनता है वहाँ पे डरते हो, जहाँ पे मार्केट कहीं सेटअप नहीं रहता वहाँ पे आप लोग नहीं डरते, वहाँ पे आप बहुत राइट एंट्री में आप डरते बहुत ज़्यादा हो। एंड जो रॉन्ग एंट्री थी उसमें कॉन्फिडेंस तो भाई साहब हाई लेवल का रहता है, ठीक है, कि ये जाएगा ही जाएगा। एंड ऊपर से लेने में हमेशा डरोगे, सपोर्ट के पास आने में कभी नहीं डरोगे आप लोग। एंड थोड़ा मार्केट ऊपर गया नहीं कि आपका एसएल काट देता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें रहती है। अभी ये मार्केट अच्छे नहीं है इतने, इसलिए बड़े मोमेंटम नहीं आ रहे, काफ़ी छोटे छोटे मोमेंटम आ रहे हैं, जैसे मैं आपको बोल रही हूँ काफ़ी दिनों से। नहीं तो मार्केट ऐसे बियरिश प्राइस बनाता रहता तो इतना अच्छा ट्रेंडिंग मोमेंट आता है, बहुत अच्छा ट्रेंडिंग मोमेंट आता है, मतलब 200-300 पॉइंट का मोमेंटम कहीं पे भी नहीं गया, 200-300 पॉइंट का मोमेंटम आराम से कर देता है जब ट्रेंडिंग मार्केट रहता है, ठीक है। सो ये ऊपर गया, इसने हैंगिंग मैन कैंडल्स फॉर्म किए। सो जो हैंगिंग मैन कैंडल फॉर्म होता है ना, उसका क्लोज आपका एंट्री रहता है, ठीक है, उसका क्लोज एंट्री रहता है। और उसका हाई जो रहता है ना, हाई के ऊपर की कैंडल की क्लोजिंग आपका एसएल रहेगी। देखो हाई के ऊपर कैंडल क्लोज करना इंपॉर्टेंट रहता है, कई कई बार मार्केट जाके नीचे फिर से आ जाता है ट्रैप करने के लिए, लेकिन क्लोज नहीं करता, ठीक है। सो ये इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। हैंगिंग मैन का हाई का ऊपर आपका एसएल रहेगा, हैंगिंग मैन की क्लोजिंग आपकी एंट्री रहेगी। टारगेट्स की बात की जाए तो पहले आपको थोड़ा सा टारगेट जो रखना है ना, अभी टारगेट थोड़ा सा ध्यान देकर सुनो, ध्यान देकर सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है टारगेट पॉइंट। पहला जो टारगेट आप रखना चाहते हो वो पहला टारगेट जहां से मार्केट ने सपोर्ट लिया था ना, वही टारगेट रखना। जहां से सपोर्ट लिया था वही आपका पहला टारगेट होना चाहिए। ट्रेंडिंग मार्केट में बहुत अच्छा आ जाता है, लेकिन आजकल के मार्केट को अगर ध्यान में रखते हैं तो बड़ा टारगेट नहीं रखना है। मार्केट बड़े टारगेट दे ही नहीं रहा है, छोटे छोटे टारगेट्स मार्केट दे रहा है। जस्ट आप इसको बोल सकते हो कि इस मार्केट में सिंपल स्कैल्प हो रहा है, इससे ज़्यादा ऊपर कुछ दे नहीं रहा है। एंड देना होगा तो रनिंग में मार्केट ज़्यादा दे देगा तो रनिंग में ले लेंगे। अगर हमारा एक्सपेक्टेशन यहाँ तक है, मार्केट अगर यहाँ तक दे देता है या यहाँ तक दे देता है तो वो तो नसीब नसीब की बात है कि मार्केट ने और अच्छा दे दिया भाई, ठीक है। लेकिन पहले आप लोगों को टारगेट क्या रखना है, जो प्रीवियस बेस लगाया है ना वो आपको टारगेट रखना है, ठीक है।
ये एक बार हो गया, उसके बाद यहाँ से निकल गए, हो गया टारगेट। उसके बाद फिर से इंतजार किया, मार्केट यहाँ पे रेड कैंडल बना रहा है। I am not satisfied with this red candle, why? High तो यहाँ पे रह गया, तो मेरा मानना यहाँ पे क्या कर रहा है भाई, तुझे और थोड़ा ऊपर जाना चाहिए, यहाँ पे आसपास जाना चाहिए तू। सो जब मार्केट यहाँ पे टाइम पास किया, नीचे आया, फिर अपना प्रीवियस सपोर्ट तोड़ा, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मुझे लगा कि चलो ये बेहतर थिंग है अभी, क्योंकि इसने फिर से क्या किया, अपना प्रीवियस रेजिस्टेंस के पास में गया। लेकिन आजकल के मार्केट ऐसे गंदे होने के कारण मार्केट ज़्यादा मोमेंटम नहीं कर पा रहा है। बहुत मैं आपको बोल रही हूँ ना, मार्केट अच्छा नहीं है। आप लोग मार्केट को ही मतलब बोलो कि ये ऐसा क्यों है, हमारा प्राइस गलत नहीं है, सारी चीज़ें गलत नहीं है, बस मार्केट का बिहेवियर ही अच्छा नहीं है, जिसके कारण ये सारा चीज़ें हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे इसने फिर से एग्जैक्ट लेवल पे प्राइस एक्शन बनाया बियरिश वाला। ये जो रेड कैंडल है ना, ये वाली स्ट्रॉन्ग कैंडल, उसका हाई नहीं निकालता है मार्केट। जो मार्केट जहाँ से ऊपर से नीचे गिरा होता है ना, उसका हाई मार्केट कभी भी नहीं निकालेगा अगर बियरिश रहना है तो। तो यहाँ पे इसने फिर से रेड कैंडल क्लोज किया, तो इसकी रेड कैंडल क्लोजिंग में फिर से इसकी क्लोजिंग होता है एंट्री सेटअप, ठीक है, एंट्री रहता है, इसका हाई जो रहेगा फिर से एसएल रहेगा, एंड टारगेट को कौन सा टारगेट रखना है, प्रीवियस सपोर्ट टारगेट रखना होता है। लेकिन ये इतना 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 टाइम पास करके फिर यहाँ पे आया, क्योंकि ये मार्केट अच्छे नहीं है, दैट्स वाई, ठीक है। ऐसा रहेगा आपका बियरिश सेटअप। और क्या कंडीशंस रहेंगी वो भी मैं एक्सप्लेन करती हूँ। देखो अभी थोड़ा सा बड़ा चार्ट्स करके, बड़ा चार्ट करके देखो, इस दिन मार्केट ऊपर ओपन होता है गैप अप, फिर मार्केट अपना प्रीवियस हाई निकालता है क्या? जो आप बोलते हो ना कि मैम आप चोच हो गया, ये कैसे आइडेंटिफाई करोगे, या सब मार्केट में लोग बुलिश हो जाते हैं लेकिन आप बुलिश क्यों नहीं होते, क्या रीज़न है कि आपका हमेशा बियरिश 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 चलता रहता है? बुलिश कब होंगे आप? देखो भाई मेरा सिंपल सा रूल है, मुझे जब ये वाले हाइज जो है ना, ये वाले हाइज जब मार्केट निकाल देगा ना तो मैं सिंपल बुलिश हो जाऊंगी, मुझे कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मेरा कोई बेयरिश मैं खुद नहीं हूँ या मेरा घर का कोई बेयर वाला नहीं है कि मैं उसको साथ में लेके चलूँ या उसको उसी को फॉलो करूँ। देखो मेरा सिंपल थिंग है, अगर मार्केट ये वाले लेवल्स को निकालने लग गया, सेम लेवल को रिटच करने लग गया, तो मेरा व्यू हो जाएगा कि मार्केट ने चोच कर दिया है। एंड मार्केट ने चोच करने का मीनिंग है कि चेंज ऑफ कैरेक्टर कर दिया है, एंड यहाँ से मार्केट रेडी है अपसाइड के लिए, तो I don't have any problem. But market open होता है यहाँ पे, फिर मार्केट नीचे आता है, गड्डी नीचे आती है, प्रीवियस सारे सपोर्ट तोड़ दिए। प्रीवियस सपोर्ट तोड़ने का मीनिंग पता है आपको कि sellers are strong in market rather than buyers. कौन स्ट्रांग है? Sellers are strong rather than buyers. तो फिर सपोर्ट तोड़ दिया मतलब सेलर स्ट्रांग हो गए यहाँ पे, तो फिर ये इस सपोर्ट से थोड़ा सा बाइंग आता है, ठीक है, इसी जगह से ये वाला दिन भी आया था, उसी जगह से फिर से बाइंग आता है। लेकिन बाइंग आने के बाद में क्या मार्केट ने अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक किया? नहीं किया। भाई साहब इसने तो अभी भी ब्रेक नहीं किया, तो क्या अभी भी इसमें बुलिश हो सकते हैं? नहीं, हमको तो अभी भी यही लगेगा कि ये ट्रैपिंग कर रहा है ऊपर की साइड के लिए। जब तक ये जब तक ये ब्रेकआउट नहीं कर देता, प्रीवियस स्विंग हाई को नहीं निकाल देता, कैसे मानेंगे कि ये बुलिश हो गया है?
आज का हाई अगर मार्केट निकाल भी देता है, यहाँ पे मार्केट आज ओपन होता है, नीचे आता है, ऊपर जाता है, आज का हाई ब्रेक हो भी जाता है ना, एंड कल का जो बियरिश वाला हाई रहेगा वो अगर ब्रेक नहीं होता है तो वहाँ पे हम बुलिश नहीं हो सकते। सबसे इम्पोर्टेंट बात है ये, नीचे से आता भी है तो भी ये ऐसा मुँह छूटता क्यों है पता है बियरिश ट्रेंड में? This is this is the reason, ये वाला रेजिस्टेंस लेवल के कारण। हाँ, यहाँ से अगर किसी का मन होगा कि सपोर्ट के पास से मुझे थोड़ा सा बाय करना है, रेजिस्टेंस तक रिस्क लेना है, तो ठीक है, तो फिर उसका एंट्री भी कहाँ से होना चाहिए? एग्जैक्ट सपोर्ट के पास में जो ग्रीन कैंडल बनेगी ना उसी के पास उसका उसका आ, ये होना चाहिए। जो सपोर्ट के पास में जो ग्रीन कैंडल बनेगी ना उसी के पास एंट्री होना चाहिए, सपोर्ट के असल के साथ में, ना कि यहाँ पे, ना कि यहाँ पे, ना कि यहाँ पे, ठीक है। ये सारी चीज़ें रहती है। सो इसके बाद मार्केट यहाँ से फिर ऊपर गया, फिर मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया, फिर मार्केट ने क्या अपना रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक किया? नहीं किया भाई साहब, अभी भी हमने रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक किया नहीं है, तो क्या अभी भी हम इसमें बुलिश होंगे? नहीं होंगे। सो, ये सोच रहता है जब सब लोग बुलिश हो जाते हैं, स्टिल मेरा ना बुलिश होने का रीज़न ये यही रहता है। अभी भी हम चार्ट के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे एक हाई लगा था, उसके नीचे लोअर हाई लगा था, उसी के नीचे लोअर हाई लगा है, उसी के नीचे लोअर हाई लगा है, ये वाला सपोर्ट लेवल भी इसने ब्रेक किया है। तो देखते हैं कल क्या होता है, लेकिन इस तरह से आपको प्राइस रीड करना आना चाहिए, ठीक है। अभी मैं आपको लेके चलती हूँ बेहतरीन चार्ट्स के ऊपर जहाँ पे बियरिश प्राइस एक्शन बना है, बहुत अच्छे से वर्क भी किया है। जो अच्छे मार्केट रहते हैं ना उनमें प्राइस कैसे वर्क करता है मुझे आपको वो एक्सप्लेन करना है। एंड आप लोग ना हमेशा नीचे आ जाने के बाद में मत फाइंड आउट करो, ट्राई करो उसको टॉप से देखने का, वही चीज़ बेहतर रहती है, ठीक है। ये वाला भी एक दिन अच्छा हो गया बियरिश के लिए, मैं बुलिश वाला भी समझाने वाली हूँ, पहले बियरिश वाला समझा रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मार्केट ऊपर जाता है, एक बड़ा सा कैंडल डाल देता है, बड़ा सा कैंडल डाल देता है, नॉट इंटरेस्टेड. उसके बाद मार्केट नीचे आता है, नॉट इंटरेस्टेड. फिर मार्केट ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, फिर यहाँ पे एक डोजी कैंडल फॉर्म होती है, एक बियरिश डोजी कैंडल यहाँ पे फॉर्म होती है। अभी देखो हैंगिंग मैन ऐसा भी चलेगा, ऐसा भी कैंडल चलेगा जिसका छोटा सा वीक हो ऊपर नीचे की साइड में। अभी यहाँ पे क्या बना है, ठीक है, सो यहाँ पे भी बना है एक डोजी कैंडल जिसका ऊपर और नीचे दोनों साइड में वीक छूटा है। लेकिन यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा निगेटिव साइड के लिए सोच सकते हैं, क्योंकि मार्केट जब ऊपर गया था डायरेक्टली मार्केट नीचे आ गया था, सस्टेन नहीं कर पाया। सो, जब ये ऊपर जाता है तो एक अपॉर्चुनिटी मिलता है एंड इसने कल का जो सपोर्ट है उसको भी थोड़ा ब्रेक किया ही हुआ है। सो, मार्केट जब ऊपर जाएगा तो थोड़ा सा रिस्क बनेगा, जब वो रेड कैंडल अच्छी फॉर्म कर देगा। डोजी कैंडल फॉर्म किया, चलो कई कई बार ऐसे कैंडल में कॉन्फिडेंस नहीं आता है, तो ऐसी कैंडल के बाद में ना एक रेड कैंडल क्लोजिंग होने का इंतजार कर लो। ऐसी कैंडल डोजी बन गया ना तो उसके बाद रेड कैंडल अगर क्लोज हो जाता है तो जब अगला कैंडल थोड़ा तो ऊपर जाता ही है, तो उसमें जब ऊपर जाएगा ना तो वहां पे ऊपर से सेल्फ एंट्री कर ले, सेल्फ एंट्री होता है। प्रीवियस जो डोजी कैंडल बनी है उसी के हाई के एसएल के साथ में कैंडल जब ग्रीन दिखाते रहे, ग्रीन दिखाती रहती है ना कैंडल, अभी देखो इसने इतना ग्रीन दिखाया है, सो ये जितना ग्रीन दिखाती रहेगी ना वहाँ पे ही उसका एंट्री बनता है, उसके हाई के एसएल प्रीवियस जो हाई रहता है ना कैंडल क्लोज का, उसके एसएल के साथ में टारगेट क्या रखोगे, जो प्रीवियस बेस लगा है वही टारगेट आपको रखना है पहले तो। फिर मार्केट आता है इसी सपोर्ट के पास में, यहाँ पे हो जाता है टारगेट हिट, ठीक है। एंड पूरा ट्रेंड मानो आपको ये भी कवर अप करना है, ये भी आपको लेना है। तो इसमें आप कैसे लोगे, थोड़ा सा रिस्क रहेगा फिर आपका, आपको थोड़ा पॉइंट्स देना भी पड़ेगा। अगर मार्केट ले लेता है ऊपर वापस, यहाँ से अगर मार्केट ऊपर चला जाता तो आपको ये फिर से मार्केट को दे देना पड़ता, ठीक है। ये जो रहेगा ना ये हाई, ये आपको मार्केट को दे देना पड़ेगा जो आपको पॉइंट्स मिले होंगे, ठीक है। इतना बात समझ में आया। फिर मार्केट यहाँ पे क्या करता है, एक ग्रीन कैंडल फॉर्म करता है, ठीक है। ग्रीन कैंडल फॉर्म किया, लेकिन क्या इस ग्रीन कैंडल ने प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक किया? नहीं किया। फिर रेड कैंडल बन गई। फिर मार्केट अभी ये वाला सपोर्ट लेवल तोड़ने के लिए तैयार हो गया। फिर मार्केट आया नीचे, इसी सपोर्ट लेवल को ब्रेक कर दिया। फिर मार्केट ऊपर गया, फिर जो सपोर्ट लेवल था उसी को रेजिस्टेंस बनाया, फिर मार्केट नीचे आ गया। अभी देखो आप लोगों को, बहुत सारे लोगों को लगेगा ये कि इतना सिंपल तो नहीं होता है, इतना आसान तो नहीं होता है। भाई ये चार्ट है, आपके सामने तो बता रही हूँ। ये जब रनिंग, जब मार्केट लाइव में, अभी बाकी के लोगों को पता नहीं है कि हम लाइव आते हैं, जो सिर्फ ये वीडियो देखेंगे और उनको पता नहीं है कि हम लाइव होते हैं। भाई लाइव में भी हम सेम प्राइस बनने से पहले ही इंडिकेट करते हैं कि इस तरह का प्राइस एक्शन चल रहा है। कभी कभी मैं बोलती हूँ कंटिन्यूसली कि बियरिश बट साइडवेज है, बुलिश बट साइडवेज है। If market bearish but sideways रहेगा तो जो मोमेंटम आएगा वो भी डाउन साइड का ही आएगा। अगर मार्केट बुलिश बट साइडवेज है तो मोमेंटम आएगा वो ऊपर की साइड का ही आएगा, ठीक है। अभी ये वन चार्ट पे बताना काफ़ी आसान है, लेकिन ये मैंने चालू मार्केट में ये चीज़ें मैंने बताई है एंड मैं बताती हूँ कि प्राइस एक्शन ये बन रहा है वो बन रहा है, ठीक है। या अभी तक चोच नहीं हुआ या अभी तक मेरा माइंडसेट बुलिश में कन्वर्ट नहीं हुआ है, ये सारे चीज़ें मैं Live Market में भी सिखाती हूँ लोगों को, ठीक है। एंड मैं जब उनको बोलती हूँ कि मैं प्रीवियस सपोर्ट आपका टारगेट रहेगा वो किस बेसिस पे, ये सारा चीज़ें मैं Live Market में भी एक्सप्लेन करती हूँ। तो जिन लोगों को पता नहीं है उन लोगों के लिए बोल रही हूँ, बाकी जिनको पता है उनको सब लोगों को पता ही है, ठीक है। एंड अगर अच्छे मार्केट्स की बात की जाए कि कौन से मार्केट रहते हैं जो काफ़ी अच्छे मार्केट रहते हैं, जिनमें बियरिश ट्रेंड या बुलिश ट्रेंड काफ़ी अच्छे से फॉलो किया जाता है, जो मार्केट काफ़ी बेहतरीन एंड ट्रेंडिंग मार्केट रहता है ना वो काफ़ी बढ़िया रहता है। ट्रेंडिंग मार्केट हो ना तो वो काफ़ी अच्छे से मूवमेंट करते हैं, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें रहती है भाई बियरिश मार्केट की। I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अभी कभी कभी देखो मार्केट ऐसा आता है, कभी कभी मार्केट कैसा रनिंग में मार्केट आता है, तो ऐसी जगह पे क्या करना है, देखो अभी एक ग्रीन कैंडल गैप अप होने के बाद बना, फिर यहाँ पे एक निगेटिव पैटर्न बना दिया, ठीक है। यहाँ पे एक डोजी बन गई, उसके बाद में रेड कैंडल ने क्लोजिंग कर दिया, सेलर यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रांग लग रहे हैं। सो ऐसी कैंडल में मैं क्या मांगती हूँ कि एक आध इनसाइड कैंडल या रिटेस्ट बन जाए। अभी यहाँ पे सबसे मेरा बेहतरीन फेवरेट कैंडल कौन सा बना पता है, हैंगिंग मैन कैंडल, जो आप लोगों के लिए हैमर कैंडल रहेगा, मेरे लिए हैमर नहीं रहेगा। मैं आपको लाइव में भी बोलती हूँ, देखो कितनी बार मैंने लाइव में, याद है आपको कि गाइस ये हैमर कैंडल नहीं है, ये बियरिश पॉज कैंडल है या निगेटिव कैंडल है, मैं ऐसा आपको बोलती हूँ, याद है आपको? होप सो कि आपको याद ही होगा, ठीक है।
सो, ये जो कैंडल बना, ये कैंडल आपको पॉजिटिव लग रहा है, लेकिन मुझे पॉजिटिव लग रहा है नहीं लग रहा है। Why, what is the reason कि ये कैंडल मेरे लिए पॉजिटिव कैंडल नहीं है? रीजन क्या है इसका? देखो मार्केट ने एक निगेटिव पैटर्न फॉर्म किया, दो रेड कैंडल बनाए, उसके बाद हमें एक ग्रीन कैंडल बनाया, ग्रीन कैंडल बनाया लेकिन किसके अंदर बनाया है? रेड कैंडल के अंदर बनाया है। सो हैमर अगर ये कैंडल होना है तो मुझे चाहिए कि ये जो हैमर कैंडल है उसके ऊपर मार्केट कैंडल क्लोज करे, ग्रीन कैंडल, ठीक है ना, उसके ऊपर ग्रीन कैंडल क्लोज करे तभी मैं इसको मानूंगी कि हैमर है, नहीं तो इसके पहले तो दो अच्छी नेगेटिव कैंडल आई है, दो अच्छी बेयरिश कैंडल आई है एंड उसमें इसने पॉज लिया एंड उसके बाद अगर ऐसा कैंडल क्लोज कर देना तो समझ जाओ कि ये जो कैंडल है, पहली बात तो इसका क्लोजिंग का भी मुझे इंतजार नहीं रहता है। जब ये कैंडल ऐसी क्लोज करती है ना तो वहीं पे मुझे समझ में आ जाता है कि जब एक मिनट हो जाता है और प्रीवियस कैंडल का हाई ही नहीं ब्रेक होता है एंड कैंडल बहुत अच्छा नीचे सस्टेन कर रही हो। सबसे सेफ रहेगा कि कैंडल मार्केट ऊपर होना चाहिए। ये यही सेटअप अगर यहाँ पे होता सपोर्ट के पास तो मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो जाता। कंडीशंस बहुत है गाइस, याद रखने लायक बहुत चीज़ें हैं। ये ऊपर था, ये ऊपर ओपन हुआ, ये ऊपर था, इसलिए इसके पास टारगेट ज़्यादा था, इसलिए इतना आराम से ये नीचे आया। यही मार्केट अगर यहाँ पे कहीं पे था ना सपोर्ट के ऊपर, यही अगर पैटर्न हैंगिंग मैन का सपोर्ट के पास रहता ना तो काफ़ी टाइम पास करता, ये नीचे आने के लिए साइडवेज हो जाता एक दो आवर के लिए, देन मूवमेंट करता। लेकिन ये सीधा गैप अप खुल गया एंड ऊपर से ही ट्रेंडिंग ये हो गया है। फिर से इसने ऐसी कैंडल को क्लोज किया, तो ऐसी कैंडल क्लोज करती है तो इसी का हाई का एसएल रहता है, इसी का क्लोज एंट्री रहता है एंड उसके बाद मार्केट टाइम पास किया, लेकिन मार्केट नीचे आता है। टारगेट यहाँ पे क्या रखोगे, प्रीवियस चार्ट को देखो जरा, प्रीवियस चार्ट के ऊपर देख लो कि इसने सपोर्ट कहाँ पे लगाया। यहाँ पे मुझे बार बार सपोर्ट लगाते हुए देखने को मिले, यहाँ पे सपोर्ट लगाते हुए देखने को मिले। मेरा सिंपल टारगेट पहला यही रहेगा, ठीक है। एंड उसमें रनिंग में अगर ट्रेंड कंटिन्यू होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर किसी कैंडल को क्लोज नहीं करना चाहिए, तब तक उसका ट्रेंड कंटिन्यू रहता है। ये एक रनिंग वाला हो गया जिसमें इनसाइड कैंडल फॉर्म होते हैं, ठीक है। एंड जो कैंडल्स फॉर्म होंगी ना, कभी भी प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर कैंडल क्लोज नहीं करेगी। सबका जो क्लोजिंग रहेगा ना वो डाउन साइड में ही क्लोजिंग रहेगा। कोई भी कैंडल प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर क्लोज करते हुए आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये भी सारा चीज़ें रहता है जो आपको माइंड में रखना है, ठीक है। ये सारा चीज़ें हो गया। ये रहता है बेयरिश वाला। अभी मैं आपको समझाना चाहूँगी बुलिश वाला कि बुलिश वाला कैसे रहता है। देखो बुलिश वालों की दो चीज़ें रहती है। जब बुलिश ट्रेंड रहेगा, ठीक है, जब मुझे बहुत टफ लग रहा है कि आपको एक ही वीडियो में बुलिश और बेयरिश दोनों समझाना, क्योंकि भाई एक चीज़ पहले माइंड में बैठना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक ही वीडियो में अगर दोनों चीज़ें मैं कवर अप करती हूँ ना तो थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, लेकिन आप लोगों का ही रिक्वेस्ट है ये। बुलिश के लिए मैं तो बहुत सारे एंट्री सेटअप के लिए वीडियो अलग अलग बनाए भी बना के भी दिए है, लेकिन आप लोगों का ही रिक्वेस्ट है कि एक वीडियो में ही हम लोगों को entry exit का सेटअप चाहिए, ठीक है। सो मैं आपको अभी वही कर रही हूँ कि एक वीडियो में मैं आपको दोनों चीज़ें रख रही हूँ। अभी बेयरिश को अच्छे से समझ लेना, चाहे तो पहले आधा ही वीडियो पूरा मतलब एक बार पूरा देख लिया, उसके बाद में पहले सिर्फ बुलिश देख लो या फिर बुलिश का स्टडी करो, उसके बाद जब आपको लगेगा कि चलो अभी बेयरिश को भी पढ़ लेते हैं तो उसके बाद में उसको देखो। जो चीज़ आपको जैसे आपके हिसाब से आपको ठीक लगे वैसे आपको फॉलो करना है, ठीक है। चलो अभी स्टार्ट करते हैं बुलिश के लिए। बुलिश ट्रेंड में आपको एक चीज़ याद रखनी है, बेयरिश ट्रेंड में क्या याद रखना है आपको, पहला रूल कौन सा बोला था, क्या याद रखना है, क्या ब्रेक होता है और क्या ब्रेक नहीं होता है बेयरिश में, कमेंट करो जल्दी, ठीक है। कमेंट करके छोड़ देना आप, मैं पढ़ लूंगी। बुलिश का रूल क्या रहेगा, बुलिश में ना सपोर्ट कभी नहीं टूटता है, बुलिश में मार्केट सपोर्ट नहीं तोड़ेगा। बुलिश में मार्केट क्या करेगा, सपोर्ट को ऑलवेज रिस्पेक्ट ही करेगा एंड रेजिस्टेंस लेवल कितना भी स्ट्रांग हो, रेजिस्टेंस लेवल कितना भी स्ट्रांग हो, मार्केट उस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके और दौड़ता है। जितना रेजिस्टेंस लेवल स्ट्रांग उतना मार्केट उसको तोड़ के इतना ज़्यादा दौड़ेगा ना, बहुत अच्छा मार्केट दौड़ता है। अभी बुलिश ट्रेंड की खासियत क्या होती है, बुलिश ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, वो चीज़ें भी मैं आपको समझाऊंगी। बस उसके लिए आपको आपका हंड्रेड परसेंट चार्ट के ऊपर देना है, ठीक है। सो मार्केट ओपन होता है यहाँ पे, मार्केट जाता है ऊपर, नॉट इंटरेस्टेड, पता ही नहीं है ना कि मार्केट आज क्या करने वाला है। मार्केट नीचे आता है, बेस लगाता है। देखो अभी इतना जल्दी इतना बेस्ट हैमर बन जाएगा ये किसी को नहीं पता रहता है। यहाँ पे बहुत अच्छा हैमर कैंडल बन गया, ठीक है। उसके साथ में भी आप जा सकते हैं, जो हैमर कैंडल प्रीवियस बेस के पास अगर बनता है तो उसी की क्लोजिंग पे एंट्री रहता है, आ, उसी का लो का एसएल रहता है, ठीक है। यहाँ पे भी आप जा सकते हो। अगर यहाँ जाने का मन नहीं है कि आपको पत, क्या पता कि यहाँ पे ये इतने रेंज में अगर ये साइडवाइज हो गया तो ये हाई अगर निकाला ही नहीं तो, तो फिर ऐसी जगह पे एक चीज़ करनी होती है, ये मोमेंटम अगर मिस करना चाहते हो तो ये मिस भी हो सकता है। एंड उसके बाद में जब मार्केट ऊपर जाता है तो प्रीवियस हाई ब्रेक कर दिया। यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ गई कि मार्केट का ट्रेंड भाई साहब कहीं ना कहीं बुलिश हो गया है, क्योंकि अभी वो क्या कर रहा है, प्रीवियस जो हाई है कल का दिन का भी वो भी निकाल रहा है। उसके बाद हम इंतज़ार करते हैं कि मार्केट कोई ना कोई एक डीप लगा दे। यहाँ पे मार्केट ने डीप लगाया, फिर एक गुड कैंडल बनाई। कैंडल गुड कैसी होनी चाहिए, देखो पचास साठ पॉइंट की कैंडल रहेगी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको क्या बोला बियरिश में कि वीक छोटा रहेगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ये कैंडल कैसी है वैसे ही है, ग्रीन कैंडल होनी चाहिए, रेड नहीं होनी चाहिए, ग्रीन कैंडल होनी चाहिए। उसका ऊपर की साइड में वीक काफ़ी छोटा है। सो ऐसी कैंडल भी जब मिलती है उसका क्लोज रहता है एंट्री, उसका लो रहता है एसएल, फिर इसको चलने देना है। जितना चलेगा रेजिस्टेंस ब्रेक होगा ना तो उसके बाद मार्केट थोड़ा रुकेगा, जितना चलेगा ना उतना उसको चलने देना है। मैं आपको हमेशा बोलती हूँ बुलिश में या तो मार्केट कंसोलिडेट करके ऊपर जाएगा या डीप मार के ऊपर जाएगा। डीप मार रहा है, डीप मार रहा है, ऊपर जा रहा है। अभी यहाँ पे किया कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन पे फिर से बनाई हमारी favourite candle, hammer candle, hammer candle, हमारा तो यही पे बन गया है। हम तो जब तक लो नहीं तोड़ा तब तक तो इससे बाहर निकलने वाले नहीं है। ट्रेंड कंटिन्यू चल रहा है एंड फिर मार्केट देता है ऐसी बड़ी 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 मोमेंटम। ये काफ़ी कम दिन होता है, लेकिन पहले डेली एक ऐसा सेटअप बनता था। पता है आपको, फेब्रुवरी के मंथ के पहले जनवरी से लेकर के पहले, उसके पहले एवरीडे बियरिश या बुलिश एक सेटअप बनता ही बनता था, बनता ही बनता था। लेकिन आजकल एक भी सेटअप मार्केट नहीं बना रहा है। अभी कई कई बार ऐसा भी दिन आता है, देखो इस दिन भी आपको देखना पड़ेगा, इस दिन क्या हो रहा है, मार्केट नीचे ओपन होता है, ठीक है, फिर मार्केट रनिंग में डायरेक्टली ऊपर जाता है, एक डीप लगाता है, फिर ऊपर जाता है। यहाँ पे एक चीज़ समझ में आ रही है कि मार्केट अपना प्रीवियस सारा हाई ब्रेक कर रहा है। सो जब ये डीप मारेगा, प्रीवियस बेस के पास आएगा, तो वहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। यहाँ पे आया, फिर से एक ग्रीन कैंडल बनाई, उसी ग्रीन कैंडल का जो क्लोज रहेगा वो बनेगा एंट्री, उसी का लो बनेगा एसएल, उसका टारगेट रहेगा प्रीवियस हाई। प्रीवियस जो हाई रहता है ना वो उसका टारगेट रहता है। सो यहाँ से फिर से ऊपर गया, फिर से यहाँ पे हम सेफली बाहर हो जाएंगे। फिर मार्केट नीचे आता है, आने कहाँ पे दे रहा है, प्रीवियस बेस के आसपास आने देना होता है। सो इसके पास आया, फिर यहाँ पे दिखने लग गई हमारी hammer candle, inverted hammer candle. So जो हैमर यहाँ पे अगर आपने निकल भी गए हो तो उसके बाद फिर से हैमर कैंडल अगर मिल रही है तो उसी के क्लोजिंग एंट्री, उसी का बेस एसएल, लेकिन उसके पहले प्रीवियस हाई ब्रेक होने चाहिए, ठीक है। तो वो मार्केट में स्ट्रेंथ रहता है बायर्स का। एंड उसके बाद मार्केट देखो क्या ही मोमेंटम कर रहा है, बहुत ही बढ़िया सा मार्केट ने मोमेंटम किया है। देखो जो जो प्रीवियस रेजिस्टेंस रहेंगे ना मार्केट उनके पास थोड़ा रुकेगा। यहाँ पे प्रीवियस रेजिस्टेंस के पास में थोड़ा रुका, लेकिन मार्केट क्या करेगा, ट्रेंड अगर और दौड़ना है उसको तो वो प्रीवियस बेस को कभी नहीं तोड़ेगा। एंड उसी बेस को रिटेस्ट करने के लिए मार्केट आता है नीचे एंड फिर से वो ऊपर की साइड में जाता है। चीज़ें काफ़ी सिंपल है, लेकिन आजकल ऐसा प्राइस एक्शन हम लोगों को मार्केट में देखने को मिल ही नहीं रहा है, क्योंकि मार्केट ही ऐसा बिहेव कर रहा है कि जिसमें क्या ही कहे भाई। अबे ऐसा दिन है, ये वाला दिन देखो, इसमें कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि मार्केट बुलिश है या नहीं है। देखो मार्केट ओपन होता है नीचे, ठीक है, पहला दिन बियरिश लग रहा है, जाते जाते सेलिंग हुआ था, मार्केट गैप डाउन खुलता है। गैप डाउन खुलने के बाद भी मैं आपको हमेशा बोलती हूँ न्यूट्रल रहो, आपको पॉजिटिव या निगेटिव कोई भी डिसीजन नहीं लेना है, आपको न्यूट्रल रहना है। फिर मार्केट ओपन होता है नीचे, फिर मार्केट हाई लगाता है, फिर नीचे आता है, फिर हाई लगाता है, फिर नीचे आता है। दो बार इसने हाई लगाया, नीचे आया, लेकिन इसने अपना प्रीवियस बेस को तोड़ा ही नहीं। तोड़ा क्या प्रीवियस बेस को? नहीं तोड़ा। फिर यहाँ पे मार्केट टाइम पास करके ऊपर जा रहा है, ऊपर जा, जाने देंगे। यहाँ पे मैं कोई इंटरेस्टेड नहीं रहूंगी, या क्योंकि यहाँ पे मुझे कैंडल प्रॉपर मिल ही नहीं रही है, इसका भी वीक काफ़ी ज़्यादा है। एंड यहाँ पे सारे हैमर हैमर छोटे छोटे हैमर्स तो बन रही है, लेकिन मेरे सेटिस्फैक्शन के साथ में नहीं बन रही है। डोजी डोजी कैंडल्स है, इतना कोई खास कैंडल नहीं है। ये वाला मुझे पसंद नहीं आया है, ठीक है, ये वाला भी मुझे पसंद नहीं आया। ये तो साइडवेज को इंडिकेट कर रहा है ऐसा मुझे लगेगा, क्योंकि यहाँ पे इतना कोई अच्छा खास हाई निकाला नहीं। फिर मार्केट में यहाँ पे इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे, मार्केट ऊपर जाता है धीरे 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 करके, मार्केट फिर से अपने प्रीवियस हाइस को ब्रेक करता है। अभी मेरा इंटरेस्ट रहेगा कि मार्केट नीचे आए सेम सपोर्ट के आसपास, एंड यहाँ पे जब ग्रीन कैंडल बनाए तो मेरा इंटरेस्ट जगेगा। अभी यहाँ पे देखो कितना बेहतर कैंडल फॉर्म किया है ग्रीन कलर का, है ना। तो इसका क्लोजिंग रहेगा मेरा एंट्री, उसका लो रहेगा मेरा एसएल। कई कई बार ना मार्केट थोड़ा नीचे आ जाता है तो प्रीवियस बेस रहेगा ना, वो सबसे सेफ एसएल रहता है, प्रीवियस बेस।
क्योंकि बुलिश ट्रेंड में कभी भी प्रीवियस बेस टूटता ही नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद में मार्केट क्या करता है, डीप मारता है, फिर ऊपर जाता है, फिर मार्केट कंसोलिडेट करता है, फिर मार्केट ऊपर जाता है। देखो मैंने आपको मल्टीपल टाइम आपने लाइव में सुना होगा कि या तो मार्केट को कंसोलिडेट करके ऊपर जाना चाहिए या मार्केट को डीप मार के ऊपर जाना चाहिए, ये बातें आपने सुनी ही होंगी। सो बस इन्हीं बातों को आपको ध्यान रखना है। बुलिश ट्रेंड में कभी भी मार्केट प्रीवियस बेस को नहीं तोड़ेगा, बेयरिश मार्केट में कभी भी मार्केट प्रीवियस रेजिस्टेंस को नहीं तोड़ेगा। चीज़ें सिंपल है, थोड़ा सा ध्यान दोगे, एक वीडियो को दो तीन बार अगर आप देखोगे तो आपको चीज़ें आराम से धीरे धीरे करके समझ में आएगी। टारगेट्स जो रखने हैं आपको, प्रीवियस रेजिस्टेंस कल का दिन देखना है कहाँ पे रुका हुआ है मार्केट, बस वही टारगेट्स आपके लिए होने चाहिए, ठीक है। वही सिंपल टारगेट, यहाँ पे कंसोलिडेट करके ब्रेकडाउन किया था तो ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे ही कंसोलिडेट करके उसी का रेजिस्टेंस रहेगा, वही आपका टारगेट रहेगा जो प्रीवियस चार्ट में रहे हैं। एंड उसके लिए मैंने सीक्रेट लेवल स्ट्रेटजी का भी वीडियो बनाया है, वो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। एंड साइडवेज मार्केट को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, देखो जो साइडवेज मार्केट रहेंगे ना उनमें मार्केट कोई प्राइस एक्शन ही नहीं क्रिएट करेगा। जैसे इस दिन हो गया, कोई प्राइस एक्शन ही क्रिएट नहीं है, कुछ भी प्राइस क्रिएट नहीं है। अभी आपको कैसे पता चलेगा कि साइडवेज है कि नहीं है, उसके लिए आपको प्राइस एक्शन सीखना पड़ेगा। अभी जो चीज़ें मैंने सिखाई है बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चीज़ों के ऊपर ध्यान दो, आराम से सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ध्यान देते हैं तो सब कुछ क्लियर होता है, नहीं ध्यान देते तो भाई आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो सारी चीज़ें आपको सीखना है। वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। फ्री में नॉलेज दे रही हूँ मैं आपको, पैसा एक रुपया चार्ज नहीं कर रही हूँ, बस आपको चीज़ें समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो वैल्यूएबल वीडियो है, लाइक ज़रूर करना है एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। सो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys, जय हिंद, राधे राधे।